नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, आप सभी का स्वागत है examgyan by Rashid sir YouTube channel पर। और आज हम बात करने वाले हैं दो हज़ार बाईस के उन सभी प्रोडक्ट के बारे में जिन्हें जी I tag मिला या फिर उन्होंने जी I tag के लिए आवेदन किया। जी आई यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन एक टैग है जो कि उनके प्रमोशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है और बहुत सारे राज्य इसके लिए अप्लाई करते हैं। और भारत में दो हज़ार बाईस के अंत तक चार सौ बत्तीस फोर थ्री टू प्रोडक्ट्स हो चुके हैं जिन्होंने जी I tag मिला है अब तक। उनमें से दो हज़ार बाईस के कुछ नामों का जिक्र आपके साथ में इस वीडियो में कर रहा हूं, आपके दो हज़ार तेईस के सभी एग्जाम के लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो में बात। और सबसे पहले देखते हैं हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय को यूरोपीय आयोग से जी I tag मिलेगा। यूरोपियन कमीशन जी I tag देगा कांगड़ा की यानी हिमाचल की चाय को। भारत सरकार ने बिहार के मिथिला मखाना को जी I tag दिया है, प्रदान कर दिया है, बिहार के मिथिला मखाना के नाम से है। तेलंगाना तंदूर रेड ग्राम को जी I tag मिलेगा। ये कहां से बिलोंग करता है? तंदूर रेड ग्राम नाम से, तो ये याद रखेंगे। ये लाल चना है जो बेसिकली तेलंगाना का है। गमोसा या गमोछा भी बोलते हैं या गमछा भी बोलते हैं सिंपली। ये गमोसा या गमोछा जो है ये असम का है और इसको जी I tag दिया जा रहा है। एक ट्रेडिशनल ड्रेस आप कह सकते हो। गमछा एक कपड़ा है ये रेड कलर का, असम से रिलेटेड। लद्दाख के कैरपो एप्रिकॉट्स यानी जो खुबानी होती है, एक प्रोडक्ट होता है एप्रिकॉट्स जिसे बोलते हैं, इसको भी जी I tag मिला और ये लद्दाख से रिलेट करता है, याद रखना है। इसके बाद हम देखते हैं यहां पर जापान के निहोन्शु जो कि एक अल्कोहलिक प्रोडक्ट है, एक शराब वाला प्रोडक्ट है और इसे भौगोलिक संकेतक टैग मांगा गया इसके लिए, जापान का है। तमिलनाडु के एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, दो हज़ार बाईस में इसे जी I tag मिला है, इसका नाम है नरसिंह पेट्टई नागास्वरम। ये एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, याद रखना। महाराष्ट्र के अलीबाग की सफेद प्याज जो व्हाइट अनियन है, इसको जी I tag मिला है। इसके अलावा अट्टपड़ी थुवारा केरल की एक फसल है, इसको जी I tag मिला है, ये केरल से आते हैं, याद रखना है। केरल के ही एक लहसुन है, एक गार्लिक है जिसको वट्टावदा वेलुथुल्ली कहा गया है, इसको जी I tag दिया गया है। केरल के ही अंदर एक तरबूज है, बेसिकली स्नैप मेलन है और इसको भी जी I tag दिया गया है। केरल के अंदर ही एक अट्टू कॉम्बू अवारा वर्ड है, इसे जी I tag दिया गया है। और फाइनली केरल के ही ओनाटुकारा एलू को जी I tag दिया गया। तो इस तरह से ये मुख्य नाम रहे दो हज़ार बाईस के। मैंने आपको हर एक इंफॉर्मेशन को दो हज़ार बाईस की कंप्लीट इंफॉर्मेशन के रूप में प्रोवाइड करने की कोशिश की है और ये लगातार जारी रहेगी आपके इस पूरे जनवरी मंथ में, ताकि आप दो हज़ार बाईस के बेस पर जो भी एग्जाम देने जा रहे हैं उन सभी में ये करंट अफेयर आपकी कंप्लीट हो जाए। तो सेपरेट छोटी छोटी वीडियोस को आप देखते रहिए और अपनी करंट अफेयर्स को स्ट्रॉन्ग करते रहिए। Thank you everyone, thank you so much.